Do you buy domains by directly searching from GoDaddy or Namecheap? Or have you done any kind of research before purchasing your domain name? So, अगर इन दोनों questions का answer no है, तो आप बिलकुली right video में हैं, क्योंकि इस particular video में हम आज discuss करने वाले हैं expired domains के बारे में. So, hello and welcome. मेरा नाम है सार्तक, आप देख रहे हैं WP Guider. So, question यहाँ पर arise होता है कि expired domains हैं क्या? Expired domains को बताने के लिए मैं आपको एक simple सा example देना चाहता हूँ, जैसे कि एक particular कोई भी domain होता है, वो एक या दो साल के लिए किसी के नाम के उपर registered होता है. For an example, मेरे नाम पे अगर मान लिजे Amazon.com registered है और वो एक साल के लिए registered है. अब मैंने उस पे एक website अपनी बनाई और वो website एक साल के बाद वो जो domain name है उसको मैं renew कराना भूल गया. तो जो domain name है वो वापस से market में आ जाता है और उसको वापस से कोई भी खरीद सकता है फिर से. तो expired domains का यही concept होता है कि अगर कोई भी domains है उस पे किसी ने पहले किसी ने काम किया होगा और उसको वो renew कराना भूल गया तो या फिर let's suppose उसने जो भी जिसने भी website पहले बनाई उसको अब उस particular domain name की जरूरत नहीं है. तो उसने सही वो expired हो जाता है और वापस से market में खरीदने के लिए available हो जाता है तो अब यह जो concept होता है इसी का expired domains का concept होता है तो अगर अब हमें इसको search करना है तो हम इसको किस तरीके से search कर सकते हैं expired domains अब अगर किसी ने पहले उस पे काम किया होगा तो आप यह समझ लो कि उस पे back links भी पहले से बने होंगे उसका जो DA domain authority है page authority है वो भी पहले से बना होगा अगर किसी भी domain पे पहले से काम होता है पहले से काम बना हुआ होता है तो उस particular domain की जो ranking है वो as compared to new domain जल्दी हो जाती है question आता है कि अब हम इन सारे expired domains को हम write कैसे किस तरीके से ढूंडे है भाई GoDaddy से तो हम directly ढूंड नहीं सकते है GoDaddy पे तो हम directly search करते है किसी भी brandable domain या जैसे भी available होता है non available होता है वहाँ पे वो चीज़ दिखाता है तो उसको search करने के लिए यह एक website है expired domains.net अब यह particular जो website है य मैं आपको websites बताऊंगा सारा के सारी websites का link मैं नीचे description में दे दिया हूँ आप वहाँ से check out कर सकते हैं तो यह जो particular website है यहाँ पे आप इसको simply आपको login करना होता है and login करने के पाद यहाँ पे इस तरीके का interface आ जाता है अब suppose आपको कोई भी किसी भी category में domain name चाहिए let's suppose मैं example लेता हूँ आप एक Amazon affiliate marketer हैं और Amazon के जो आप products हैं वो आप affiliate marketing के through अपनी site में promote करना चाहते हैं आपकी जो niche है वो है bag niche तो मैं मुझे यहाँ पे आपकी जो category है जो भी जैसे bags के उपर आपकी niche है तो वो आपको यहाँ पे type करना है और यहाँ पे search कर देना है तो अब आप दे लिक पा रहे होंगे जितने भी available domains हैं वो सारे यहाँ पे list मेरी आ गई है तो जो total domains यहाँ पे आए हैं वो है 547,782 तो साड़े पांच लाग domains यहाँ पे available हैं जो की expired domains हैं अब यहाँ पे मुझे कोई भी ऐसे ही domain नहीं कर इतना यहाँ पे हम अब कुछ settings करेंगे उसको आप आप जब अपनी domains के ओपर जब आप research करेंगे यह सारी आप settings same कर सकते हैं तो यहाँ पे आपको क्या करना है जैसे कि मैं जो personal experience जो मैं करता हूं वो मैं numbers नहीं चाहता हूं कि मेरे domains में numbers ना हूं और मैं चाहता हूं कि जो हैं hyphens हैं वो सारी चीजे ना हूं इसके बाद जो म available domains दिखा है जो कि available है good idea different platforms पे buy करने के लिए और यहाँ पे allow list में मुझे यहाँ पे deleted domains पे tap कर देना है जो कि deleted domains है अब यहाँ पे मुझे यहाँ second tab में आजाना है additional में मैं recommend करता हूं यहाँ पे .com domains को कि आप .com domains ही buy करें क्योंकि ultimately जब आप buy sell करते हैं उस domain को तो जो .com domain होत जाता है और अगर आप चाहते हो कि आपको एक .in domain चाहिए या इस तरीके कर चाहिए तो आप यहाँ से जो country level domains है यहाँ से आप search कर सकते हो और जैसे कि यहाँ पे इसको आप .in है तो इसको आप tap कर सकते हो तो .in domain अगर available होगा तो यह दिखा देगा मैं अभी इसको अंटिक आप से आप देख सकते हो तो उसके बाद जो आ जाती है वो यहाँ पर आ जाता है आपको मैजिस्टिक की सेटिंग्स करनी एडवर्ड्स एन ऐसी ओ अगर आप चाहते हो कि एडवर्ड्स का जो global volume में search volume इस particular domain का कुछ होना चाहिए तो यहाँ पर minimum और maximum बता सकते हो या फिर तो यहाँ पर मैं इस particular domain में मैं अभी कुछ नहीं कर रहा हूँ आप चाहें तो आप कर सकते हैं फिर यहाँ पर मैजिस्टिक में मुझे आ जाना है और लास्ट में यह देखे ट्रस्ट रेशियो बता रहा है यह मैजिस्टिक का मैजिस्टिक जो साइट होती है उसका एक क्र करने के लिए तो यहाँ पर ट्रस्ट रेशियो में हमें डाल देना है 0.3 और मैक्सिमम में डाल देना है 1.7 अब डोमेन पॉप में मुझे यहाँ पर आजाना है डोमेन पॉप बिसिकली क्या होता है कि जो किसी भी डोमेन पर बैकलिंक्स बनी हुई है वो कितने डिफरेंट बैकलिंक्स कितने डिफरेंट डोमेन से बैकलिंक्स आई है इसको आप सिंपली समझ सकते हैं कि एचरिफ में जो रेफरिंग डोमेन होते हैं कितने डिफरेंट डोमेन से बैकलिंक आई हुई है कितने डोमेन से इस पर डिफरेंट डोमेन को रेफर कर रहे है उनको तो मैं च set कर देता हूं यहां से trust flow और citation flow यहां पे आप देख सकते हो यहां पे आपको कुछ लगशा लगाना है setting तो आप लगा सकते हो बाकी बहुत ज़ादा setting लगाएंगे तो maybe availability ना मिले तो जैसे कि हमने यह कुछ setting समने लगाई अब यहां पे आप जैसे कि देख पा रहे हैं कि 5.500.000 यहां पर डोमेंस अब लेविल दिखा रहा था अब जैसे ही हम अपलाई फिल्टर करने हैं तो अपलाई फिल्टर करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं कि simple 169 जो powerful domains हैं जिनको जो हमने अपनी SEO के हिसाब से जो backlinks हमने करी वो सारे backlinks जोड़ घटा करके 169 ऐसे powerful domains filter out होके आमको यह बता दिया है अब यहां से आप इसमें check भी कर सकते हैं कि अगर आपको कोई भी domains अगर आपको पसंद आ रहा है तो यह सारे आप buy कर सकते हैं simply go daddy में जैसे पी आपको करना है या right में आप सारे देख रहे हैं यह सारे domains अब level है और अब example के लिए मैं आपको जैसे की verify करने के बाद यहीं पर आपकी जो research है वो खतम नहीं होती है इसके बाद भी आपको बहुत सारी चीज़े करनी है अब मैं example के लिए मैं यह domains जैसे की मुझे यह वाला domain अच्छा लग रहा है buyrealbacks.com इसका हम यह चेक कर लेते हैं कि यह जो यह backlink है कि देखिए majestic external backlinks इस particular domain में कितनी है तो buyrealbacks यह वाला मेरा domain रहा इस particular domain में 371 backlinks total बनी हुई है और 10 different domain name से आ रही है तो एक ही मुझे genuine लग रहा है कि 10 different sites से मुझे 371 backlinks इसमें पहले से बनी मिल रही है तो अब मैं क्या करूँगा इस particular domain को मैं यहां से copy कर लूँगा और अब हम चलते हैं अगर अगर आप hrefs यूज करते हैं तो वेलेंगोड यहां पर आप इसकी आकरते research कर सकते हैं और अगर आप नहीं use करते हैं तो मैं आगे चलके आपको बहुत सारी अभी free sites भी बताऊंगा जैसे कि आप वहां पे अपनी different kind of research आप कर सकते हैं तो href हमको जो data यह बताता है वो most time मलब कि precise data और ऐसा precise माना जाता है इंडस्ट्री में हमें कह रहा है कि reference domains जो है 11 और जैसे कि हमने यहां पर find किया था reference domains 10 domains यह हमें बता रहा था कि देखिए DP जो domain pop हमने set किया था minimum 10 हो तो यहां पर 10 हमें बता रहा है और href की data के साब से 11 बता रहा है और अभी हमको कुछी देर में यह पता देगा कि कितनी सारी इसमें backlinks बनी हुई है तो उसका हम data एक देख सकते हैं कि जो जो भी domain है जो भी इस particular domain पर क्या anchor text है और क्या जैसे बनी हुई है ठीक है DR PR आप देख सकते हो जो 74 DR है इसका domain rating basically और इसनी सारी high backlinks high authority backlinks असमें बनी हुई है और अब जो second आपकी जो free website है यह वाली website seochecker.com यह सारी website का मैंने आपको नीचे description में link दे दिया है आप वहां से इस free website से आप अपनी research आप कर सकते हो तो यहां पर आपको simply आकर के आप जो आपका domain name है वो आपको यहां पर tap कर देना है और यहां पर I am not a robot आपको आपकर करके इसमें लगा देना है और जैसे कि जब मैं इसको करता हूं तो इसको करने के बाद यहां पर अभी मुझे यह सा चारा data बता देगा कि इस particular domain का जो domain authority है back links है वो कितने है जैसे कि आप इसमें देख पा रहे हो इसमें पहले से बना हुआ है domain authorities की 7 है page authorities की 15 है और ध्यान रहे कोई भी आपको जो domain expired domain ले रहे हो उसका spam score जो होता है वो one ही percent होना चाहिए इससे उपर नहीं होना चाहिए इससे उपर होता है तो google में ranking में आपको तोड़ी दिक्कत हो सकती है और उसके बाद जो age है क्योंकि अभी age तो अभी नहीं define होगी क्योंकि अभी currently इसको किसी नहीं खरीद रखा है तो यहां से भी आप इसमें back links आप इसके check कर सकते हैं आप यह देख पा रहे होंगे यह जो link वा है रहते है रपली का handbags है में भी हम देख पा रहे थे यह वाली रपली का handbags यहां पे इस particular उससे बनी है jetronic.com से आईए और यह particular जो handbags है यह देखिए jetronic.com अभी पूरा नहीं कुल रहा है आप bottom left side में आप देख पा रहे होंगे jetronic.com तो यह भी आपको particular सारी आपकी back links बता देगा कि कितनी सारी back links इसमें बनी हुई है और nature भी बता देता है कि do follow है कि no follow back links है यह सारी चीज़े नहीं पता है do follow no follow back link तो आप बता दिजेगा मुझे comments में तो मैं इसको समझाने के लिए भी एक आपके proper एक video बना दूँगा क्योंकि यह थोड़ी समझने की technical चीज़े कि do follow back link जादा जरूरी है कि no follow back link जादा जरूरी है इसमें हम वापस जा जाते हैं अब जो do follow और no follow का जो ratio आ रहा है जैसे कि do follow back link इसमें हमें बता रहा है कि 96% है 80-20 का जो ratio होता है 80% minimum do follow back links होने चाहिए उससे उपर है जो ठीक है और well and good है तो यहां से हमारा domain name okay है अब second website में हम आ जाते हैं majestic.com majestic.com में आपको यहां पर पर आ करके same अपना domain name tap करना है और यहां पर paste कर देना है अब यह जो data हमें बताता है यह हमें बताता है df और cf के बारे में तो यहां पर आ करके यह मुझसे sign up करने के लिए पूछ रहा है sign up basically आपको simply आप यहां से tap करेंगे और यहां पर आप name email address company website डाल करके आप simply sign up कर लेंगे और आपको यह सारा data भी बता देगा चलिए मैं इसमें sign up कर लेता हूँ फिर आपसे मिलता हूँ तो यहां पर इस particular website ने मुझे sign up करने के बाद यहां पर simply मुझे बता दिया है कि इस particular जो डोमेन है अपना byrealbacks.com यहां पर link quality बता दिया है trust flow जिसको हम कहते हैं और citation flow link volume जितना भी सारे link authority website से इसमें बने है उसका क्या है तो यह basically 0 से 100 की एक scale होती है दोनों की TF और CF दोनों की जितना ज़ादा हो 0 से 100 की scale में उतना ज़ादा हमारे लिए अच्छा है तो यहां पर 17 और 19 एक decent number है जिसको हम consider करेंगे अपने domain buying के process में और इसके बाद जो अगर यहां दूसरी website को हम check out करें तो यह है यह जो website है यह काम करती है कि actions band की checker करती है क्योंकि यह expired domain है यह new domain नहीं है इस पर पहले किसी ने काम किया हुआ है जिसकी मदद से इस पर backlinks औ को check करके बताएगी कि इस particular website में जो adsense है वो कहीं band तो नहीं है तो इसमें करने के लिए आपको क्या करना है कि https colon double slash आपको लगा देना है फिर आपको अपना domain name लिखना है और इसके बाद यहां पर check band का जो button है नीचे उस पर आपको tap कर देना है तो यहां पर tap करने के बाद यहां पर अभी यह बता देगा कुछ इले में कि जो particular domain है वो band है कि नहीं जैसा कि आप यहां पर नीचे देख पा रहे हैं कि band के section पे no लिखा हुआ है तो यहां पर हमारा पूरा का पूरा green signal मिल जाता है अब वापस से हम अगर हमें इसमें सब कुछ इसमें हमें सब कुछ स सारी चीज़ें यह हमारी ट्रस लो और साइटेशन फ्लो 17 और 19 है डीसेंट है चुकि AdSense हमारा band नहीं है तो यह good domain name है बाइ करने के लिए और इससे हमारी जो site है वो हम expect कर सकते हैं within 15 to 20 days हमारी rank हो सकती है कोई भी हमारे articles हैं वो rank हो जाएंगे तो यह एक जो SEO का एक जो मैं बहुत ही जादा important हो सकती है अब इसको हमें अगर buy करना है तो कैसे करना है यहाँ पर हम available पर हम tap करेंगे और यह देखिए go daddy का option है यहाँ पर हमें simply go daddy का option पर हमें tip tap कर देना है आपको जहां से भी buy करना है आप simply यह domain वहाँ पर search करेंगे चुकि यह available है तो यह सारी जगे स आपके नाम पर registered हो सकता है आप इसको go daddy से भी buy कर सकते हैं आप इसको name cheap से भी buy कर सकते हैं और जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं यह सिर्फ और सिर्फ 199 डुपीज में आपको one year के लिए available है तो इतने cheap price में आपको यह expired domain जिस पे इतनी सही backlinks बनी होई है यह सारा availability ह हो रही है तो आप यहां से इस कुछ मेरे कहने का यह मतलब है कि आप इस तरीके से domain की आप research करें खुद और अपने जो आप Amazon affiliate की जो site है उसको आप जल्दी ranking इस तरीके से आप करवा सकते हैं क्योंकि आपके domain में भी power तो कुछ इसी तरीके से आपका जो expired domain है वो आपका मद तो hope so आप लोगों को यह detailed video समझ आया होगा अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा हो तो please एक like जरूर करिएगा वीडियो को और share जरूर करिएगा जिनने expired domains की बिलकुल knowledge नहीं है या जो new है इस particular blogging और Amazon affiliate की जो field है उस particular field में तो यह basically उन लोगों के लिए बहुत ज शेयर करिए लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेजेगा क्योंकि blogging और Amazon affiliate से related wordpress से related मैं ऐसे ही सारे वीडियो आपके सामने लाता रहता हूं thank you so much for watching friends